हरे क्रेशना, मैं विशाल पावा, आपको कराने जा रहा हूँ त्राटक मेरिटेशन. इस मेरिटेशन को आप जमीन पर या किसी चेर पर बैट कर भी कर सकते हैं. इसमें आपने एक कैंडल को किसी बॉक्स पर या किसी चीज़ पर रखना हैं. और ध्यान रहे कैंडल की फ्लेम आपके आई लेवल पर होनी चाहिए. यानि कैंडल की फ्लेम ठीक आपकी आँखों के सामने, ना जादा उपर ना जादा नीचे. और आप कैंडल से दो से धाई फीट के दूरी पर बैट जाएं. अब हम शुरू करेंगे मेरिटेशन. आप बिल्कुल कमफर्टिबल होकर बैट जाएं, आखे बन और शरीर बिल्कुल ठीला. अब सबसे पहले आप आउटर वर्ल्ड से अवेर हो जाएं. यानि चारों तरफ से जो भी अवाजे आपके कानों तक पहुँच रही हैं, उन सब को ध्यान से सुनें. जैसे मेरी अवाज, म्यूजिक की अवाज, और भी छोटी मोटी अवाजें, जो आपके कानों तक पहुँच रही हैं, उन सबी अवाजों से अवेर हो जाएं. अब आप बारी दुनिया से अपने आपको डिस्कनेक्ट करते हुए अपनी बॉडी पर आजाएं. अब आपकी बॉडी पर कहीं भी कोई पेन, तकलीफ, दर्द या डिस्कमफर्ट महसूस हो रहा है, तो उस पर फोकस करें. उस बॉडी पार्ट पर ध्यान दे. और अब अपनी बॉडी से अपने आपको डिस्कनेक्ट करते हुए अपने मन की ओर आ जाएं. और अब देखें आपके मन में इस वक्त क्या चल रहा है, आपका मन क्या सोच रहा है, किस बारे में सोच रहा है, पास्ट का या फ्यूचर का, नेगिटिव या पॉजिटिव, जो भी सोच रहा है, उसे सोचने दे. आपने ना रोकना है, ना कुछ कंट्रोल करना है. आपके मन में जो भी चल रहा है, उसे बस चलने दे. अब आप मेरे साथ एक गहरा सांस लीजिए, in, hold, सांस रोके, और मुँ खोल कर धीरे धीरे सांस बाहर, दुबारा से एक गहरा सांस लीजिए, in, hold, सांस रोके, मुँ खोल कर धीरे धीरे सांस बाहर, एक पर और, एक गहरा सांस लीजिए, in, hold, सांस रोके, अब मुँ खोल कर धीरे धीरे सांस बाहर, रिलाक्स, अब आपका सारा ध्यान आपकी दोनों लेक्स पर, चेक करें, आपकी दोनों लेक्स बिल्कुल रिलाक्स, अब ध्यान को उपर लाते हुए, अपनी अपर बोडी पर, आपकी अपर बोडी बिल्कुल रिलाक्स, अब आपका सारा ध्यान आपके दोनों शोल्डर पर, आपके दोनों कंधे बिल्कुल ठेले ठाले, अब आपका ध्यान आपकी दोनों बाहों पर, आपकी दोनों बाहें बिल्कुल रिलाक्स, अब आपका ध्यान आपके दोनों हाथ पर आपके दोनों हाथ बिल्कुल रिलाक्स ध्यान को उपर लाते हुए आपका फेस अपने चहरे को बिल्कुल ठीला छोड़ दे उसी तरह पूरा शरी सिरसले के पाओं तक रिलाक्स अब आप मेरे साथ तीन बार ओम चैंट करेंगे मूँ बंद करके एक गहरा सांस लीजिए इन दोबारा से एन एक पार और इन रिलाक्स शरीर बिल्कुल ठीला अब आप धीरे धीरे अपनी आँखे खोलें और अपने सामने उस कैंडल फ्लेम को देखें शरीर बिल्कुल ठीला, माइड बिल्कुल रिलाक्स और आपकी नसरे उस कैंडल फ्लेम पर बवलड खानिए आपने प्लेम अपने सामने प्लेम मरब इन यदेफे वालम ऑने शरीरे प्लेम जो झाल रहा है आपकी ऊखे नसरे उन झाल झाल देखते देखते अगर आपकी आइस काफी बार बिलिंक हो तो जिन्ता की कोई बात नहीं आपकी आखे चाहे जितनी बार भी चपके तो चपकने दे आप बस रिलाक्स होकर उस केंडल फ्लेम को देखते रहें झाल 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 आखों में स्ट्रेंड पड़े यानि भारीपन महसूस हो तो आप अपनी आखों को कुछ समय के लिए बंद कर लें और जब आपको ठीक लगे तो दुबारा से आखे खोल कर उस केंडल फ्लेम को देखें झाल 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 प्रोल करें बस आप उस केंडल फ्लेम को बिलकुल रिलाक्स होकर देखते रहें झाल झाल देखते देखते अगर आपकी आखों से पानी निकले तो अपने हातों से साफ कर लें आपका सारा ध्यान केंडल फ्लेम पर प्रोल झाल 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 प्रोल झाल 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 आपका शरीर सिरसिले के पाउं तक बिल्कुल ठीला आप बस उस केंडल फ्लेम को देखते रहें कुलन तक बिल्कुलेगे, दोरी हैं कुलन एवस्टन को तक आपको दोका तक अाल झाल झाल अब आप आखे बंद कर लें और एक गहरा सांस लीजिए मेरे साथ इन होल्ड सांस रोके शरीर बिलकुल धीला और मुँ खोल कर धीरे धीरे सांस बाहर अब आप धीरे धीरे आखे खोल लें आपका सारा ध्यान उस केंडल फ्लेम पर बिलकुल रिलाक्स होकर उस केंडल फ्लेम को देखते रहे कर दो कर दो कर दो कि अए झाल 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 रिलाक्स अब आप शावासन यानि बिलकुल सीधा होकर लेट जाएं शरीर बिलकुल ठीला आखे बन सिर्सले के पाउं तक शरीर बिलकुल ठीला छोड़ दें अब एक घहरा सांस लीजिए इन होल्ड सांस रोके और मुँँ खोल कर एक्सेल अब आपका जब तक मन चाहे शावासन में लेटे रह सकते हैं और कुछ देड के लिए ये म्यूजिक चलता रहेगा आपकी मेडिटेशन समाप्त हुई हरे कृष्णा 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 झाल झाल